अगर आप सभी लोग PNB MetLife के Genius Plan के Future Secure Option की रिटेल को समझना चाते हैं तो आज की वीडियो का description चेक कीजेगा आपको PNB MetLife Genius Plan के Future Secure Plan की वीडियो का लिंक मिल जाएगा श्रीमान जी आपके कमेंट के लिए धनेवाद आपको पता ही है कि चैनल पे प्रती एक वीडियो आपी लोगों के प्रस्टन सुजाव कमेंट के अनुसार रोजाना आती है इसलिए हमारे साथ जुड़े रहें और वीडियो को लाइक करें शेयर करें चैनल को सब्सक्राइब करके और लोटिफिकेशन बैल को उन करना ना भूलें जिससे सब भी लेटिस वीडियो की जानकारी आपको मिलती रहे तो आईए वीडियो शुरू करते हैं और सबसे पहले हम समझेंगे PNB MetLife के College Plan की eligibility criteria को ये एक पुराना प्लान था और इस प्लान को लेने के लिए जो IUC मा रखी गई थी वो थी 20 साल से लेके 45 साल तक की प्लान में जो maximum maturity age का limit था वो था 69 साल यानि की 69 years और प्लान लेने के लिए जो सालाना premium का limit था minimum वो था 18,000 अगर आप सालाना premium पे करते थे अधरवाइस 30,000 रुपे सालाना प्लान में policy term और premium payment term दोनों ही equal रखे गए जो की 12 साल से लेके 24 साल तक के हुआ करते थे और जो minimum sum majority का limit रखा गया था प्लान में वो 2,12,040 रुपे का रखा गया था maximum 5 करोड तक ये limit इनों ने रखी दी तो देखे ये प्लान पुराना है अब इसको market से withdraw कर लिया गया क्योंकि जब इनकी product list आप चेक करते हैं जो current में available website पर वहाँ इसकी जानकारी नहीं मिलती है तो आईएव हम जानते हैं PNB MetLife के college plan के benefits के बारे में सबसे पहला benefit इसमें मिला करता था survival benefit अब जो survival benefit है उसे आप money back भी कह देते हैं अब जो ये benefit है ये आपको maturity के आखरी के तीन सालों में मिला करता था जो कि यहाँ पे लिखा गया है कि policy term minus one year policy term minus two years policy term minus three years amount कितना था आपन चुना था प्लान लेते वक्त उसका 20 प्रतिशत जब आप सारे premium complete कर लेते हैं तो आती है maturity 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 पे आपको maturity sum azure के साथ में simple reversionary bonus और terminal bonus यदी है तो company पे खड़ती है और bonus guaranteed नहीं होता एक बार company announce करते है तब ही वो guaranteed payable होता है आइधर नहीं तब हम यहाँ पे PNB MetLife के college plan के benefit को स चुना तो 20 साल का ही premium payment time हुआ और सालाना उन्होंने 30,000 रुपे का premium pay किया करते थे तो देखे यहाँ पे हम assume कर रहे हैं ऐसा यह guaranteed नहीं है कि उनको 625,200 का मिल गया होगा sum azure जो public domain में जो information available है उसके अनुसार और जो survival benefit है हमें पता है कि three times ही मिलेगा इनको basic sum azure का 20 यानि कि policy के 17 साल पर जो base sum azure 625,200 उसका 20% मिलेगा इतना ही amount 18 साल पर इतना ही amount 19 साल पर जो हम 625,200 का 20% निकाल लेंगे तो यह amount 1,25,040 रुपे के आसपास हो जाती है ठीक है जी तो यानि कि maturity से पहले total sum of survival benefit जो हो जाएगा वो 3,75,120 का मिल जाएगा कम मिलेगा जब लगात तब अब 20 साल complete हो गए तो maturity आ गई, maturity pen को maturity sum azure और simple reverse bonus और terminal bonus बॉनस की जो PDF है वो already telegram channel पे है अगर policy term up to 18 साल तक का है तो 2.35% का है यहाँ पे simple reverse bonus rate अब हमने policy term 20 साल का लिया है तो यहाँ पे 2.75% का simple reverse bonus rate लागू हो जाता है bonus rate निश्चित नहीं होता है यह घटा बढ़ता रहता है अब हमें यहाँ बस समझना है कि कैसे calculate कर सकते हैं उस वज़े से हमने 6,25,200 का 2.75% निकाल के 20 का गुणा कर दिया तो 17,193 रुपे की दर से सालान 3,49,800 कुछ रुपे का यह amount हो जाता है अब जानेंगे maturity sum azure क्या है यानि कि maturity पे इनको क्या मिल जाएगा basic summer short 2,50,080 रुपे plus 3,43,860 रुपे का simple reversionary bonus और terminal bonus जदी होगा तो मिल जाएगा अब हम सब का total कर लेंगे तो 3,75,120 रुपे का तो इनको मिल गया maturity से पहले ही survival benefit और 5,93,940 रुपे का maturity benefit मिल गया दोनों को जोड़ दिया तो 9,79,60 रुपे plus terminal bonus अब terminal bonus का rate हमें नहीं पता चला इस वज़े से हमने आप terminal bonus लिख दिया और यह announce होगा तो मिलेगा ही यह चीज चौर शॉट है अगर company ना announce किया तो राइट और terminal bonus जो है आपका जो simple revolutionary bonus इतना बनता है ना प्लान के अंदर उसके उपर calculate किया जाता है इस plan death benefit क्या है death summer short के साथ में simple revolutionary bonus और terminal bonus यदी है तो अब देखे simple revolutionary bonus की कैसे calculation करनी होती है बिल्कुल simple है कि basic summer short का प्रतिशत निकालने और जितने साल का policy term है यह जहां तक premium पे कर दिया हमाँ तक उसको गुणा कर लीजिए जो भी बोनस रेट होगा उसके इनुसार terminal bonus आपको exactly company बता ही देगी ठीक है यह दोनों चीज के लिए रहे हैं तो हमें क्या जानना है यहां पे that summer short जानना है that summer short के लिए क्या करते हैं सालाना base premium में 10 का गुणा कर देते हैं और उसका comparison कर लेते basic summer short से दोनों से जो भी जादा होता है दोनों में से वह होता है that summer short प्लान कहता है कि कि किसी भी condition में total paid premium जो base premium जिसमें से tax और charges आप घटा देते हैं उसका 105 प्रतिशत तो कम से कम death benefit होगा ही लेकिन मैं कहता हूँ कि जो आप basic summer short है आपका उतना तो आप death benefit मान के चलो ही चलो अगर bonus नहीं भी announce हुआ तो वैसा ऐसा होगा नहीं पर नहीं भी हुआ तो अम माल लेते हैं श्रीमा नेकी म 100 हो जाएगा मारा और 10 साल में जो अक्यूर्ट सिंपल रिवर्स नरी बॉनस हो जाएगा वह 1,70,930 रुपे का बैठ जाएगा राइट क्योंकि सिंपल रिवर्स नरी बॉनस रेट 2.75 प्रतिशत है तो यहां पर हमारा death समश ओड क्या हुआ हुआ 6,25,200 जो कि हमारा base समश लोटा है इसमें हम 1,70,930 रुपे जमा टर्मिनल बॉनस क्योंकि 10 साल कंप्लीट होने पे हुई है अगर policy के पहले 5 साल से पहले हो जाती death तो टर्मिनल बॉनस नहीं मिलता यहां पर मिल सकता है तो death benefit 7,97,130 रुपे नॉमिनी को मिल सकते हैं और policy बंद हो जाएगी अब बात 3 साल premium pay कर लिया तो आप surrender कर सकते हो ऐसे में जो minimum surrender value होती है उसे हम guaranteed surrender value कहते हैं और guaranteed surrender value निकालने के लिए GSV का मतलब है guaranteed surrender value factor ठीक है का गुणा कर देते हैं total paid premium में फिर जो bonus एखटा हुआ जिसे मैंने SRB लिख दिया simple reverse revolutionary bonus को उसका surrender value निकालते हैं और survival benefit को घठा देते हैं अब हम माल लेते हैं कि श्रीमान A policy के 10 साल complete होने वे policy को surrender करना चाते हैं तो मैं पता है जस्ट अभी हमने calculate किया था 6,25,200 का 2.7% निकाल के उसमें 10 का गुणा करके 1,71,930 रुपे का हमारा accurate simple reverse revolutionary bonus आ गया था 30,000 रुपे सालाना premium पे कर रहे हैं तो 10 साल में 3,00,000 रुपे पे कर लेंगे और survival benefit निल हो जागा क्योंकि वह maturity के आखरी सालों में मिलता है तो survival benefit मिला नहीं तो यहां पर guaranteed standard value क्या होगी जी जो हमने 3,00,000 रुपे पे किये हैं premium के उसका 60% निकालेंगे फिर इसमें हम जोड देंगे 1,7930 का 2.06% निकाल के राइट अब यह 60% क्या है guaranteed standard value factor है premium के लिए और 2.06% है bonus के लिए guaranteed standard value factor तो मांट आ जाएगा 1,83,541 रुपे 76 पैसे के आसपास ठीक है इस तरीके साब guaranteed standard value calculate करेंगे अब आपके mind में होगा यह guaranteed standard value factor लिया कहां से तो चार्ट हमारी screen के ऊपर है हमने 20 साल का लिया था policy temp 10 साल हमने complete कर लिये तो आप screen पे साफ देख सकते हैं कि guaranteed standard value factor 60 प्रतीशत यहां पे लिखा हुआ जिसे नोंने लिखा 60 दिसम्लब सूने प्रतीशत राइट आप अपने policy bond का annexure भी चेक करेंगे तो आपको यह table मिल जाएगा वही बात आती है यहाँ जो हमारा bonus है accurate simple revolutionary bonus उसके लिए जो guaranteed standard value factor है उसके detail हमारी screen के ऊपर है ही आप पढ़ रहे हैं इस समय 20 साल का हमने policy temp लिया 10 साल हमने complete कर लिये तो हमारा यहाँ पे guaranteed standard value factor जो accurate bonus simple revolutionary bonus के लिए आया वो दो दसम्लब सूने प्रतीशत यहाँ पे show हो रहा है यह जो PDF है आपको telegram channel पे मिल जाएगी link वीडियो के description में है या फिर आप telegram पे you the real search करेंगे without any space तो भी आपको मिल जाएगा और bonus का PDF पहले से ही telegram channel पे available है loan special surrender value का 90% तक मिल सकता है और special surrender value आपको insurance company ही बता सकती है exactly ठीक है जी क्योंकि इसकी जो information है वो भी available है नहीं public domain में interest rate जो है 10.5% का हो सकता है यह बदलता रहता है यह fix नहीं होता है ठीक है आपने दैरपूरवक वीडियो को अंतक देखा उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद बहुत अभार अभी भी कोई confusion है तो please comment section में जरूर पूछेएगा क्योंकि हमारे एक वीडियो लाते हैं आपके अभार